दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि कई बार बाड़ी को स्लिम रखने के चकर में हम सही तरीके से वर्काउट ही नहीं कर पाते हैं इसकी वज़े से हमारा टमी तो स्लिम हो जाता है लेकिन हमारा लोर एरिया बिल्कुल भी स्लिम नहीं हो पाता है और इसी वज़े से हमारे थाइस भी काफी ज्यादा मोटी मोटी दिखाई देती है चलिया आज जनते हैं कुछ ऐसे आसान से तरीके जो आपके थाइस के फैट को कम करने में आपकी मदद करेंगे दोस्तो अगर आप चाहते हैं कि आपके थाइस पर बहुत ज्यादा फैट ना हो तो आपको कुछ चीजों को करने की जरूरत है सबसे पहले आपको ये जनने की जरूरत है कि हमारी थाइस पर फैट जमता कैसे है दोस्तो अगर आप सही तरीकी की डाइट कंस्यूम नहीं करते हैं तो सेलुलाइट हमारी बॉड़ी के अंदर जमना शुरू हो जाता है और वही cellulite हमारी body को बहारी तोर पर फुला देता है जिसकी वज़े से हमारा tummy, हमारी hips, हमारी thighs काफी ज़्यादा मोटी दिखाई देती है इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपका cellulite कम हो तो आपको व्यायाम करने की, push-ups करने की, exercise करने की, aerobics करने की या फिर सही तरीके से दौर लगाने की practice शुरू कर देनी चाहिए अगर आप simply सिर्फ सुभा आदे गंटे के लिए दौर लगाते हैं तो उसकी वज़े से भी ये आपके पूरे workout को complete कर देता है आपकी पूरी lower body पर सही तरीके से काम करता है lower body को अच्छे तरीके से maintain करने में आपकी मदद करता है अगर आप सही तरीके की diet के साथ व्यायाम करना शुरू करते हैं तो ये आपकी body को maintain करने में आपकी काफी मदद कर सकता है सो दोस्तों ये सारी चीज़े ज़रूर try करिए ताकि आप भी अपनी थाइस के fat को आसानी से घटा पाएं मेरी beauty और health से related videos को देखने के लिए YouTube पर like, share और subscribe कीजिए